एक राजा था, उसकी दो रानियाँ थी। बड़ी रानी के संतान नहीं थी, छोटी रानी के पुत्र था। राजा छोटी रानी और राजकुमार को बहुत प्यार करता था। बड़ी रानी छोटी रानी से ईर्ष्या करने लगी। बड़ी रानी राजकुमार के प्राण हर लेना चाहती थी। एक दिन राजकुमार खेलता खेलता बड़ी रानी के चौक में चला गया। बड़ी रानी ने राजकुमार के गले में मई एक गला सांप डाल दिया। छोटी रानी दशा माता का व्रत करती थी। राजकुमार दशा माता का ही दिया हुआ था। दशा माता की कृपा से राजकुमार के गले में सांप बिना नुकसान पहुंचाए चला गया। दूसरे दिन बड़ी रानी ने लड्डुओं में जहर मिला कर राजकुमार को खाने के लिए दिए। राजकुमार जैसे ही लड्डू खाने लगा तो दशा माता एक दासी का रूप धारण कर आई और राजकुमार के हाथ में लड्डू छीन लिए। बड़ी रानी का ये वार भी खाली गया। रानी को बड़ी चिंता हुई कि किसी भी तरह से राजकुमार को मारना है। तीसरे दिन जब राजकुमार फिर बड़ी रानी के आँगन में खेलते गया तो रानी ने उसे पकड़कर गहरे कुएँ में धकेल दिया। चूँकि कुआँ बड़ी रानी के आँगन में बना था, इसलिए किसी को भी पता नहीं चला कि राजकुमार कहाँ गया। लेकिन जैसे ही बड़ी रानी ने राजकुमार को कुएँ में धकेला तो दशा माता ने उसे बीच में ही रोक दिया। इधर दोपहर हो जाने पर राजकुमार न लौटने पर राजा व छोटी रानी को चिंता सताने लगी। दशा माता को भी इस बार बात की चिंता हुई कि राजकुमार को उसके माता पिता के पास किस प्रकार पहुँचा जाए। राजकुमार को तलाश करने वाले कर्मचारी निराश होकर बैठ गए। राजा व छोटी रानी पुत्र शोक में रोने लगी। तब दशा माता ने भिखारी का रूप धारण किया और राजकुमार को गले से लगाया रा, राजद्वार पर पहुँची। वे राजकुमार को एक वस्त्र में छिपाए हुए भिक्षाएँ मांगने लगी। सिपाहियों ने उसे दुत्कार कर कहा कि तुझे भिक्षा के पड़ी है और राजकुमार खो गया है। सारे लोग दुख है और चिंता से व्याकुल हो रहे हैं। इस पर दशा माता बोली, भाइयों, पुण्य का प्रभाव बड़ा ही विचित्र होता है। यदि मुझे भिक्षा मिल जाए तो संभव है कि खोया हुआ राजकुमार तुमको मिल जाएगा। ये कहकर वे दरी पर पैर रखने लगी। सिपाहियों ने उन्हें आगे बढ़ने से रोका। उसी समय दशा माता ने बालक का पैर वस्त्र से बाहर कर दिया। सिपाहियों ने उसे समझा कि कुंवर उसके हाथों में है, इसलिए उसे अंदर जाने दिया जाए। दशा माता कुंवर को लिए हुए भीतर चली गई और उसने राजकुमार को चौक में छोड़ दिया। वापस चली गई, परंतु रानी ने दशा माता रूपी भिखारिन को देख लिया था। उसने कहा कि खड़ी रहो और कौन हो तुम? तुमने तीन दिन मेरे बेटे को छिपा कर रखा था। तुमने ऐसा क्यों किया? तुम्हें मेरे इस प्रश्न का उत्तर दे, देना होगा।
दशा माता उसी समय ठहर गई। उन्होंने बताया कि मैं तुम्हारे पुत्र की चोरी करने वाली नहीं हूँ, मैं तो तुम्हारी आराध्य देवी दशा माता हूँ। मैं तुम्हें सचेत करने आई हूँ कि बड़ी रानी तुमसे ईर्ष्या रखती है, वे तुम्हारे पुत्र के प्राण हर लेना चाहती है। एक बार उसे तुम्हारे पुत्र के गले में काला सांप डाला था, जिसने मैंने भगाया। दूसरी बार उसने विष के लड्डू खाने को दिए थे, जिन्होंने मैंने उसके हाथों से छीन लिए थे। इस बार उसने तुम्हारे राजकुमार को अपने आंगन के कुएं में धकेल दिया था और मैंने इस बीच में ही रोक कर रक्षा की। इस समय मैं भिखारिन के वेश में तुम्हें सचेत करने के लिए आई हूँ। यह सुनकर छोटी रानी दशा माता के पैरों में गिरकर क्षमा मांगने लगी। छोटी रानी विनती भाव से बोली, जैसे कृपा आप मुझ पर दर्शन देकर की है, मैं चाहती हूँ कि आप सदैव इस महल में निवास करें। मुझसे जो सेवा पूजा होगी मैं करूँगी। इस पर दशा माता बोली कि मैं किसी घर पर नहीं रहती, जो श्रद्धापूर्वक मेरा ध्यान स्मरण करता है मैं उसी के हृदय में निवास करती हूँ। मैंने तुम्हारे साक्ष्य दर्शन दिए हैं, इसलिए तुम सुहागिनों को बुलाकर उन्होंने यथाविधि आदर सत्कार के साथ भोजन कराओगे और नगर में ढिंडोरा पिटवा दो कि सभी लोग मेरा डोरा ले और व्रत करें। इतना कहकर दशा माता अंतर्ध्यान हो गई और रानी ने अपने राज्य की सौभाग्य स्त्रियों को निमंत्रण देकर बुलाया। उपटन से लेकर शिरोभूषण श्रृंगार कर उनकी यथाविधि सेवा कर भोजन करवाया। दक्षिणा में गहने आदि देकर विदा किया। रानी ने अपने राज्य में ढिंडोरा पिटवा दिया कि अब सब लोग दशा माता का डोरा लिया करें।